किसी ने सच ही कहा है कि असफलताओं को अपनी सफलताओं से कम महत्व ना दो, क्योंकि असफलताएँ ही तो आपकी सफलताओं का दर्पण होती है। किसी सफल व्यक्ति की पहचान तभी होती है जब उसे किसी असफल व्यक्ति के सामने रखा जाता है, यानी जब भी तुलना की बात होती है तो वहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव दोनों का इक्वल वेटेज होता है। यानी अगर कोई अच्छा है तो बुरा भी है, कोई सुंदर है तो कोई कुरूप भी है, कोई सही है तो कोई गलत भी है, सही का भी एग्जिस्टेंस तभी है जब कोई गलत है। यानी अपनी नेगेटिव चीज़ों को भी उतनी ही वैल्यू दे जितनी आप पॉजिटिव को देते हैं, लेकिन उन नेगेटिव्स को आप जितने पॉजिटिव में कन्वर्ट कर सकते हैं करिए। तो आज किसी सुविचार के साथ मैं रोहित सिंह अपने इस online platform GMR Competition Edge के यूट्यूब चैनल पर आ चुका हूं। आज एक और नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है ALLIGATION और मिक्सचर। दोस्तों, हम लोगों ने पिछले कुछ लेक्चर्स में प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात किया था, डिस्काउंट के बारे में बात किया था, मेन जितने भी बड़े वेरिएशंस थे या जितने भी अच्छे क्वेश्चंस थे, मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चंस को करने का तरीका मैंने आपको बताया था। उनको करने के बेसिक प्रोसेस से लेकर जितने भी छोटे प्रोसेस हो सकते हैं सब पर हम लोगों ने बात की। आज के इस लेक्चर में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं ALLIGATION और मिक्सचर की। तो चैप्टर की शुरुआत करते हैं बिना समय व्यर्थ किए। तो अगर मैं आपको थोड़ा ALLIGATION मिक्सचर के बारे में इंट्रोडक्शन दे दूं तो मिक्सचर क्या होता है? जब कभी भी दो या दो से अधिक सब्सटेंस को, पदार्थों को आपस में मिलाया जाता है, मिक्स किया जाता है, तो उनको मिक्स करने के बाद जो रिजल्टेंट मिलता है, जो नई चीज बनकर आती है, उसे हम लोग मिक्सचर कहते हैं। मिलाई जाने वाली चीजें किसी भी स्टेट में, फिजिकल स्टेट में हो सकती हैं, भौतिक रूप में हो सकती हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस यानी ठोस, द्रव, गैस, किसी भी रूप में हो सकता है। उतना डिटेल में हमें जाने की जरूरत नहीं, ये फिजिक्स का मैटर है। यहाँ पर हम लोग बात करें थोड़ा सा तो मिक्सचर भी मैं बात बताऊं तो मिक्सचर भी दो तरह के होते हैं। एक होता है होमोजीनियस मिक्सचर, जिसको हिंदी में समांगी मिश्रण कहा जाता है, और दूसरा होता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर, जिसको असमांगी मिश्रण कहा जाता है। होमोजीनियस मिक्सचर ऐसे मिक्सचर होते हैं जिसमें सॉल्युबल और सॉल्वेंट कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाते हैं, यानी विलायक और विलेय पूर्णतया घुलनशील होते हैं। जैसे अगर आप पानी में नमक डालिए तो नमक पानी में पूरी तरह से घुल जाता है, तो इसे होमोजीनियस मिक्सचर कहते हैं। इसमें एटॉमिक स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट होता है, जो कि आप केमिस्ट्री में इलेवेंथ में क्लास में पढ़ते हैं। इस चैप्टर में हम लोग दोस्तों जिस मिक्सचर की बात करने वाले हैं वो होमोजीनियस मिक्सचर ही है। वो इसलिए करेंगे हम इस चैप्टर में, और आपके क्वेश्चंस भी होमोजीनियस मिक्सचर भी बनते हैं, क्योंकि होमोजीनियस मिक्सचर में कंसंट्रेशन हर पॉइंट पर सेम रहता है। कभी आपने सोचा कि आप चाय बनाने के बाद चाय का थोड़ी सी सिप लेकर आप उसके पूरी चाय का टेस्ट बता देते हैं, जबकि आपको पूरी चाय पीने के लिए, पूरी चाय का टेस्ट बताने के लिए तो आपको पूरा चाय पीना चाहिए। ऐसा कैसे हो जाता है कि आप थोड़ा सा ही चाय पीकर पूरी चाय का टेस्ट बता पाते हैं? क्योंकि वो एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है। और यही खास बात होती है होमोजीनियस मिक्सचर की कि हर जगह कंसंट्रेशन उसका सेम होता है।
तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर की बात हम लोग इसलिए नहीं करते क्योंकि हेट्रोजीनियस में कंसंट्रेशन सेम नहीं होता, उसके कैलकुलेशन का एज सच कोई प्रोसेस नहीं होता। जैसे अगर आप वाटर में सैंड को मिक्स करोगे तो सारा सैंड नीचे चला जाएगा, वाटर ऊपर रहेगा, या ऑयल मिक्स करोगे वाटर में तो ऑयल ऊपर लेयर में बनी रहेगी, वाटर सारा प्योर नीचे रहेगा। तो छोटे शब्दों में बात करूँ तो इस चैप्टर में हम लोग होमोजीनियस मिक्सचर के बारे में बात करने हैं। क्वेश्चंस के वेरिएशंस की बात करूँ तो आज के इस लेक्चर में दोस्तों हम लोग बात करेंगे सबसे पहले सेक्शन की। दो तीन सेक्शन है, दो सेक्शन में हमें इस टॉपिक को पढ़ना है। पहला सेक्शन है फॉर्मेशन ऑफ मिक्सचर और दूसरा दूसरा सेक्शन है बने बनाए मिक्सचर में कुछ चेंजेस किए जाएं। तो फॉर्मेशन ऑफ मिक्सचर में भी कई तरह के क्वेश्चंस बनते हैं। तो अगर मैं बात करूं फॉर्मेशन ऑफ मिक्सचर के फर्स्ट वेरिएशन की, तो फॉर्मेशन ऑफ मिक्सचर में जो पहला वेरिएशन आता है जब दो इंडिविजुअल सब्सटेंस को आपस में मिक्स किया जाए, यानी दो पदार्थों आपके पास, उन दोनों को आपस में मिक्स किया जाए तो बनने वाले मिक्सचर को कैसे सॉल्व करते हैं, उसे कैसे करते हैं, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो आइए दोस्तों बिना समय व्यर्थ किए लेते हैं आज के सेशन का पहला एग्जाम्पल जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो जरा क्वेश्चंस पढ़े ध्यान से, और क्वेश्चन पढ़ने के बाद आइए इसको थोड़ा डिटेल में समझते हुए पूरे प्रोसेस को, पूरे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो बात करूं मैं पहले क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन में कह रहा है कि two type of rice of rate eleven rupees per KG and twenty one rupees per KG. दो टाइप के राइस हैं जिनका rate eleven rupees per KG and twenty one rupees per KG है। दो टाइप के राइस हैं जिनका rate eleven rupees per KG and twenty one rupees per KG है। Find the ratio of two type of rice to obtain the mixture of rate seventeen rupees per KG. हमें इन मिक्सचर्स को इस तरीके से मिलाना है, इनकी क्वांटिटी को इस रेशियो में मिलाना है ताकि मिलाने के बाद हमारे पास जो नया मिक्सचर बने उसका प्राइस सेवनटीन रुपीज पर केजी हो जाए, यानी मिक्सचर का प्राइस सेवनटीन रुपीज पर केजी होना चाहिए। तो पहले मैं अगर आप इसको बेसिक मेथड से सॉल्व करके बताऊं तो बेसिक मेथड के बारे में बात करूं तो मैं मान लेता हूं कि इस टाइप के चावल की मैंने x किलोग्राम क्वांटिटी ली और इस चावल के टाइप की मैंने y किलोग्राम क्वांटिटी ली, तो ओवरऑल जो क्वांटिटी बनी वो बनी x प्लस वाई। बेसिक से हम सॉल्व कर रहे हैं तो बेसिक से सॉल्व करते वक्त पहले टाइप के जो राइस की क्वांटिटी मैंने x के जी ली, सेकंड टाइप के क्वांटिटी मैंने y के जी ली, तो दोनों मिलाने के बाद जो मिक्सचर टोटल बनेगा वो x प्लस वाई। जैसे आप पाँच के जी खरीदे और दस के जी खरीदे तो ओवरऑल आपके पास टेन के जी बनेगा। इसको सॉल्व करूं तो ये आएगा eleven x plus twenty one y. ये हमारे पास इंडिविजुअल को जोड़ने पर प्राइस आया, is equal to total mixture बना x प्लस वाई का और मिक्सचर का दाम सेवनटीन रुपीज पर के जी है। तो अगर मैं इसे क्वेश्चन को सॉल्व करूं तो eleven x plus twenty one y is equal to seventeen x plus seventeen y, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। माइनस करेंगे तो हमारे पास eleven x minus seventeen x is equal to seventeen y minus twenty one y हमारे पास आंसर आएगा। तो ये वैल्यू हमारे पास आएगी minus six x equal to माइनस फोर वाई। तो यहाँ से x अपॉन वाई की जो वैल्यू आएगी बच्चों वो आएगी टू अपॉन थ्री, यानी हमें टू रेशियो थ्री मिलाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि x और y हमने क्या लिया था, क्वांटिटीज लिया था और इसी क्वांटिटीज का रेशियो पूछ रहा है। ये प्रोसेस आपके लिए जाना पहचाना है। इस प्रोसेस को मैंने परसेंटेज में भी आपको पढ़ाया हुआ है, प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन में भी हम लोगों ने किया था जहां कॉस्ट प्राइस सेम हो। दो article cost price same, total two, पहले पे प्रॉफिट दूसरे पे लॉस, ओवरऑल प्रॉफिट लॉस, तो वहां पे भी हम लोग इसको यूज करते थे। यहाँ पे भी आप इसको यूज कर सकते हैं। चूंकि यहाँ वेरिएबल लेके मैंने सॉल्व किया तो बेसिक कह लो या फिर कह सकते हो दूसरा प्रोसेस, जिससे भी आपको समझ में आए, जो भी आप इसे नाम देना चाहे दे सकते हैं। इधर से भी आप सॉल्व कर सकते हैं या अलग अलग क्वांटिटी बेसिक टाइप से हम लोगों ने बात कर ली। तो पहला मेथड था इसको करने का। चूंकि हम लोग ALLIGATION MIXTURE चैप्टर में है तो हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व ALLIGATION MIXTURE के प्रोसेस से ही करेंगे ज्यादातर क्वेश्चंस को। तो आइए देखते हैं कि ALLIGATION से इस क्वेश्चन को कैसे करना है। तो ALLIGATION से इस क्वेश्चन को करने के लिए देखो आपको क्या करना है। पहले टाइप के चावल का दाम इलेवन रुपीज पर केजी है, सेकेंड टाइप के चावल का दाम ट्वेंटी वन रुपीज पर केजी है और मिलाने के बाद जो मिक्सचर का दाम है वो सेवनटीन रुपीज पर केजी है। मिक्सचर की प्राइस आपको बीच में रखनी है और जिनको आप मिला रहे हैं उनके प्राइस को आप ऊपर रखेंगे। किताबों वगैरह में चीपर और डेयरर करके लिखा होता है, यानी सस्ता वाला और महंगा वाला, आप जैसे चाहे वैसे लिखिए, कोई वैल्यू आगे पीछे लिखिए, उससे कोई बहुत ज़्यादा मतलब नहीं होता है। समझने वाली जो बात है वो ये है कि जब कभी भी आप प्राइस पर ALLIGATION लगाते हैं तो ये वैल्यू मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस होती है। ALLIGATION में रखी जाने वाली ये वैल्यू को मीन वैल्यू कहा जाता है, मध्यमान। मध्यमान एक ऐसी वैल्यू होती है प्राइस के केस में कि जिस पर मिक्सचर को बेचा जाए तो ना तो प्रॉफिट हो ना तो लॉस हो। तो प्राइस के केस में कॉस्ट प्राइस ही एक ऐसी वैल्यू होती है जिस पर आर्टिकल को सेल करने पे नो प्रॉफिट नो लॉस आता है। यानी कहने का मतलब यह है कि जब भी आप प्राइस पर ALLIGATION लगाएंगे तो बीच में रखी जाने वाली value should be cost price, क्रय मूल्य ही होना चाहिए। दूसरी बात, माइनस करने का जो तरीका होगा वो क्या होगा, तो आप ऐसे याद रखिए कि आप इस वाली वैल्यू से इस वाली वैल्यू को माइनस करेंगे। तो 11 में से 17 को माइनस करेंगे तो माइनस सिक्स आएगा और 17 में से 21 को माइनस करेंगे तो माइनस फोर आएगा। फिर से सुनिए, माइनस करने का सीक्वेंस याद रखिएगा। बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूजन में रहते हैं किधर से किधर माइनस करें। कुछ लोग याद कर लेते हैं कि बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू को माइनस करना है, ऐसे ही याद ना रखें क्योंकि अगर कहीं वेरिएबल आ गया तो फिर आप वहां कंफ्यूज हो जाएंगे। साइन का काफ़ी रोल होता है ALLIGATION MIXTURE में, तो अगर आपने ऑर्डर गड़बड़ किया तो आपका जो पूरा आंसर ही है वो चेंज हो जाएगा। तो इसलिए साइन पर थोड़ा सा गलत ना हो, इसलिए आप एक सिंगल सीक्वेंस याद रखें जो कि मैं यहाँ लिख भी दे रहा कि अगर ए बी और सी है तो आप लिखेंगे इधर ए माइनस सी और इधर लिखेंगे सी माइनस बी, इसमें से इसको घटा के यहाँ, इसमें से इसको घटा के यहाँ, बस इतना ही चीज़ याद रखिए। बस इसी में आपको पूरे ALLIGATION में यही काम करना है।
सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है ALLIGATION MIXTURE में इस क्वेश्चन को करने के लिए हमने तो आंसर निकाल लिया, हमारे पास यहाँ टू रेशियो थ्री आ गया। तो सवाल उठा कि ये जो हम लोग प्रोसेस यूज कर रहे हैं जिसको हम लोग ALLIGATION बोलते हैं, ये है क्या, ये आया कहाँ से? और दूसरा क्वेश्चन ये उठता है कि हमने प्राइस पर ALLIGATION लगाया है तो ये क्या ये जो रेशियो आया है वो प्राइस का है? नहीं, ये रेशियो जो आया है वो प्राइस का नहीं है, वो क्वांटिटी का है। चीजें देखो रटो नहीं, बहुत सारे लोग बता देंगे और आप रट लेते हो, ऐसे ऐसे माइनस कर दिया आंसर आ गया। समझो तो क्या है, तभी तो आप पता कर पाओगे कि आपको इसे यूज कहाँ करना है। बहुत सब, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा बच्चे पूछते हैं वो ये पूछते हैं कि सर आपको कैसे पता चल गया कि इस क्वेश्चन को ALLIGATION से हम लोग सॉल्व कर देंगे। जैसे पूछते हैं बच्चे कि इस क्वेश्चन का सोल्यूशन सर, तो हम बोलते हैं सर इसमें ALLIGATION लगाओ, देखो जल्दी हो जाएगा। तो बच्चे का क्वेश्चन ये होता है कि सर आपको कैसे पता चला कि ALLIGATION लगाना जल्दी हो गया? मैं वही चीज़ आपको समझाना चाह रहा कि आप कैसे पता करेंगे कि कहाँ ALLIGATION लगाना है या नहीं लगाना है, और अगर लगाया तो हमारे पास ये जो रेशियो आया लास्ट में वो किसका आया। तो अब जो मैं दो तीन बातें बोलने जा रहा हूं उसको जरा ध्यान सुने, और अगर आप नोट्स बनाते हैं तो इसे अपने भाषा में जरूर नोट करें। सबसे पहली चीज, ALLIGATION हमेशा रिलेटिव क्वांटिटीज पे लगता है। रिलेटिव क्वांटिटी का मतलब ऐसी कोई वैल्यू, ऐसा कोई राशि जो किसी के सापेक्ष में लिया जाता है, किसी के रेस्पेक्ट में लिया जाता है। और यहाँ पे जो रिलेटिव क्वांटिटी होती है, पूरे फिजिक्स की बात करूँ तो पूरे वर्ल्ड में सारी क्वांटिटीज रिलेटिव होती हैं, केवल फिजिक्स की सात फंडामेंटल क्वांटिटीज को छोड़कर, जिसे आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में क्लास इलेवेंथ में fundamental quantities, derived physical quantities के बारे में, जो पहला चैप्टर होता था हमारा डायमेंशंस एमएलटी वाला चैप्टर, तो वहाँ पर हम लोग इसे पढ़ते थे। दूसरी बात जो आपको याद रखनी है कि आप ALLIGATION किस पे लगा रहे हैं उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, जिस पे भी लगा रहे हैं वो जिसके रेस्पेक्ट में वो चीज होती है रेशियो उसका मिलता है। मैंने यहाँ प्राइस पर ALLIGATION लगाया है और प्राइस का कैलकुलेशन यहाँ क्वांटिटी के रेस्पेक्ट में है, रुपीस पर केजी, इलेवन रुपीस पर केजी का मतलब होता है कि अगर आप ग्यारह रुपए खर्च करोगे तो आपको एक किलोग्राम की क्वांटिटी मिलेगी। तो ये एक रिलेशन है। यहाँ पर रुपीस, रुपीस का मतलब एक्सपेंडिचर को, केजी का मतलब क्वांटिटी से रिलेट किया जा रहा है। तो आप ऐसे याद रखिए कि आपने जिन चीजों को यहाँ लिखा है वो जिसके रेस्पेक्ट में कैलकुलेट होता है उसका रेशियो आता है। तो चूँकि ये प्राइस है, प्राइस है, प्राइस का कैलकुलेशन क्वांटिटी के रेस्पेक्ट में होता है। देखो केजी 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 लिखा हुआ है, तो आपको ये जो रेशियो मिलेगा वो क्वांटिटी का मिलेगा, यानी मात्राओं का अनुपात मिलेगा। और वही इस क्वेश्चन पूछा था वो आ गया हमारे पास टू रेशियो थ्री। तीसरी बात और सबसे इंपॉर्टेंट, बच्चा क्या समझता है? बच्चा समझता है ये कोई मैथमेटिकल ट्रिक है, कोई जादू है, ऐसे माइनस करने पे आंसर आता है। ये कोई ट्रिक नहीं है, ये चीज और ये चीज दोनों सेम ही तो है। चलो मैं आपको समझाता हूं। क्या आपने यहाँ 11 से 17 माइनस किया है तो कितना आया? माइनस सिक्स। आपने यहाँ पे भी तो माइनस किया, 11 से 17 तो आपके पास आया माइनस सिक्स। दूसरा आपने माइनस किया 17 से 21 तो आया माइनस फोर। आपने माइनस किया 17 से 21 आया माइनस फोर। चौथा क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आना चाहिए कि इसको माइनस करके हम यही क्यों लिखते हैं, इसको माइनस करके यहाँ क्यों नहीं लिखा, इनको माइनस करके हमने यहाँ क्यों लिखा, इनको माइनस करके हमने यहाँ क्यों नहीं लिखा। तो यहाँ पे चले आइए इधर की तरफ। जब आपने इस स्टेप को सॉल्व किया, यही स्टेप वहाँ पे सॉल्व किया गया है डायरेक्ट, तो आपके पास minus six x minus four Y आई। अब जब रेशियो आप ले रहे हैं तो रेशियो लेते समय जो x अपॉन वाई निकालोगे तो आपके पास आएगा फोर अपॉन सिक्स, जो कि टू अपॉन थ्री आया था। तो जो x का कोफिशिएंट था वो y के सामने चला गया और जो y का कोफिशिएंट था वो x के सामने चला गया। यानी कोफिशिएंट ने रेशियो लेते वक्त अपनी पोजीशन को क्या कर दिया, इंटरचेंज। जैसे थ्री ए बराबर फोर बी है तो a अपॉन बी निकालोगे तो फोर अपॉन थ्री आएगा। A के साथ थ्री था लेकिन वो चला जाएगा b के सामने, इसीलिए इनको माइनस करने पे इसका कोफिशिएंट आया तो वो यहाँ ना लिख के हम लोग यहाँ लिखते हैं, क्योंकि रेशियो लेते वक्त वो क्या हो जाता है, इंटरचेंज। तो ये इस क्वेश्चन को करने का बेसिक प्रोसेस था और ये ALLIGATIGATION था, कैसे क्या होता है, कैसे ये दोनों चीजें सेम है, कहाँ से कौन सी चीजें लिंक है, इसके बारे में मैंने आपको समझाया। उम्मीद करता हूं आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगर चीजें समझ में आई हैं तो प्लीज अपने रिप्लाईज जरूर दें कमेंट बॉक्स में। और वीडियो अगर आप रोज देखते हैं, बहुत सारे लोग लाइव आते हैं, मैंने रिक्वेस्ट की थी सबसे कि देखिए हम लोग यहाँ पे आते हैं, जितने ज़्यादा ज़्यादा लोग लाइव आके क्लासेस करेंगे तो हमें उतना ही मोटिवेशन मिलता है, और जितने लोग लाइव होंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए भी सही होगा कि आपको कोई डाउट है तो हम तुरंत एट द सेम टाइम उसको क्लियर करते हुए भी चलेंगे। तो कोशिश करिए कि ज़्यादातर क्लासेस जब भी होती हैं आप लाइव ही आके करें। मंडे टू सैटरडे आपकी क्लासेस रोज़ होती हैं, रोज़ होंगी इसी तरह से ऑनलाइन साढ़े आठ बजे, और जीएस की क्लासेस आपकी मॉर्निंग में होती है आठ बजे। तो कोशिश करिए लाइव आके, अ, अ, सेशन को अटेंड करने के लिए, जो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा और हमारे लिए भी ज़्यादा मोटिवेशनल होगा। और वीडियोस के बाद अपने लाइक और अपने विचार शेयर जो भी हैं वो जरूर दें। अच्छा लगे तभी करें, नहीं अच्छा लगे तो आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। डिसलाइक का ऑप्शन भी आपके पास है, वो भी आप लिखें। तो ये हुआ आज के सेशन का पहला एग्जाम्पल। आगे बढ़ते हैं अपने सेशन के सेकंड एग्जाम्पल की तरफ। तो सेकंड एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन पढ़ें और फटाफट अपने आंसर कमेंट बॉक्स में दें। कुछ लोगों ने कल कहा था कि सर क्वेश्चन बहुत कम समय तक के लिए डिस्प्ले होता है, तो देखो, अ, क्वेश्चन कम समय के लिए डिस्प्ले इसलिए होता है क्या कि बोर्ड थोड़ा, अ, खाली हो जाए, आपकी स्क्रीन से क्वेश्चन हट जाए। अदरवाइज मैं बोर्ड पे लिखूँगा तो आपको दिखेगा नहीं। तो कोशिश करिए क्वेश्चन को, अ, एक ही बार में पढ़ने की, और ये आपको होना भी चाहिए। एग्जाम में आप ज़्यादातर एक ही क्वेश्चन को दस बार पढ़ते हो और अपना टाइम वेस्ट करते हो, तो क्वेश्चन को कोशिश करिए कि एक बार अच्छे से पढ़ें और सारे डेटा को माइंड में रखें। वैसे मैंने कोशिश की है कि आज आपको प्रॉपर टाइम तक पूरा क्वेश्चन दिखे, तो उम्मीद करता हूं आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा। तो बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। आंसर फटाफट बताएँ, कुछ लोगों ने जवाब देने शुरू भी कर दिए हैं। क्वेश्चन मैं आपको पढ़ के समझा दूँ तो क्वेश्चन में कह रहा है 600 student took a mock exam in Delhi. Delhi में 600 बच्चों ने एक एग्जाम में पार्टिसिपेट किया। 55% of the boys and 75% of the girls clear the cut off in the examination, जिसमें से 55% बॉयज ने बॉयज़ के 55 परसेंट ने और गर्ल्स के 75 परसेंट ने कट ऑफ़ को क्लियर किया। मैं आपको थोड़ा सा इसको फिर से क्लियर कर दूँ। जितने बॉयज़ हैं, टोटल का पचपन ही है, जितने बॉयज़ थे उस 600 में कुछ बॉयज़ कुछ गर्ल्स होंगे, तो जितने बॉयज़ थे उस बॉयज़ का 55 परसेंट ने एग्जाम क्लियर किया और जितनी टोटल गर्ल्स थी उस गर्ल का 75 परसेंट गर्ल्स ने एग्जाम को क्लियर किया। और क्वेश्चन में आगे फिर कह रहा है कि ओवरऑल जो बच्चों ने कट ऑफ क्लियर किया उसका जो परसेंटेज दे रखा है वो 63 परसेंट दे रखा है। तो आपसे कह रहा है बताइए कि उस एग्जाम में शामिल बॉयज़ और गर्ल्स का नंबर कितना है, कितने लड़के और लड़कियाँ उस एग्जाम में शामिल हुए थे। तो ओवरऑल हमारे पास वैल्यू 63 है। अब एक चीज यहाँ से जरा समझिएगा, इस क्वेश्चन को भी हम लोग ALLIGATION से सॉल्व कर रहे हैं। तो अगर आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा हो कि सर कैसे पता करें कि ALLIGATION लगाना है, तो ऐसे याद रखिए, अगर कोई दो चीजों का चेंज दिया हो इंडिविजुअल और उनका ओवरऑल चेंज भी दिया हो, दो चीजों में होने वाला इफेक्ट और उनका ओवरऑल इफेक्ट भी दिया हो, तो आप वहाँ ALLIGATION का यूज कर सकते हैं। जैसे बॉयज पास हुए, गर्ल्स पास हुई और टोटल पास हुए, तो टोटल वो बॉयज और गर्ल्स का ओवरऑल इफेक्ट ही तो होगा, तो यहाँ पर भी हम लोग ALLIGATION यूज कर सकते हैं। अब आइए जरा क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं फटाफट। आंसर बहुत लोग के हैं और बहुत लोग के सही आए हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। चूंकि स्टार्टिंग के क्वेश्चन से थोड़े आसान है तो अभी आपको मजा आ रहा होगा। अभी जैसे जैसे आगे चलोगे मजा और भी आएगा, क्योंकि क्वेश्चंस कॉम्प्लिकेटेड होंगे बट सॉल्यूशन उसके हम लोग बिल्कुल ईजी रखेंगे और आसानी समझते हुए चलेंगे। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो मैंने 55 में से 63 को माइनस किया, ये आया माइनस एट, और 63 माइनस सेवेंटी फाइव कर दिया तो ये हमारे पास आ गया 12 माइनस ट्वेल्व। तो माइनस ट्वेल्व और माइनस एट हमारे पास डेटा आया। अगर हम रेशियो ले तो हमारे पास आया थ्री रेशियो टू। अब मैं फिर से रिपीट करूं, आपने ALLIGATION लगाया था कितने परसेंट लड़के पास है, कितने परसेंट लड़कियां पास है, तो ये जो रेशियो आया वो पास होने वाले लड़के और पास होने वाले लड़कियों का नहीं आया। फिर से सुनिएगा, रेशियो ये क्वालिफाइड बॉयज और क्वालिफाइड गर्ल्स का नहीं आया, रेशियो ये टोटल बॉयज और टोटल गर्ल्स का आया। टोटल का मतलब क्वालिफाइड प्लस अनक्वालिफाइड, जो पास भी हुए जो फेल हुए उनका सम। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अभी अभी मैंने कहा कि ये जिसके रेस्पेक्ट में डेटा होता है उसका रेशियो आता है। 55% बॉयज पास हुए, 55% बॉयज किस में पास हुए? टोटल बॉयज में, तो ये वैल्यू टोटल बॉयज को रिप्रेजेंट कर रही है। 75% गर्ल्स पास हुई, 75% गर्ल्स किस में पास हुई? टोटल गर्ल्स में, तो ये टोटल गर्ल्स को क्या करेगा? रिप्रेजेंट। यानी मेरे हिसाब से बॉयज अगर हैं थ्री तो गर्ल्स जो हैं वो जाएंगे टू, तो टोटल हो जाएगा फाइव। फाइव की वैल्यू 600 स्टूडेंट दे रखा है, तो वन की वैल्यू 120 स्टूडेंट हो जाएगा। ये सारी वैल्यू आपको ओरली कैलकुलेट करनी चाहिए। तो हमसे बॉयज़ पूछ रहा है तो बॉयज़ के बारे में बात करूँ तो थ्री इंटू वन ट्वेंटी यानी थ्री सिक्सटी हो गया। और अगर मैं गर्ल्स के बारे में बात करूँ तो ये हो गया हमारे पास टू इंटू वन ट्वेंटी यानी two forty rupees, two forty student हो गए। तो ये हमारे पास बॉयज़ और गर्ल्स का नंबर मिल गया। उम्मीद करता हूँ इस एग्जाम्पल में आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। कहीं पे कोई डाउट है अगर आपको लग रहा है तो कमेंट में अपने डाउट्स को भी मेंशन साथ साथ करते रहें और आंसर आए सही है गलत है उसे भी देते रहें ताकि आपका ही मोटिवेशन बना रहे और जो झिझक होती है वो कम हो। गलत होने से कभी ना डरें, गलत होगा तभी चीज़ें सही होंगी। सही होना, मुझे मेरा पर्सनल ऐसा मानना है कि सफल होना और असफल हो के सफल होना, तो जो व्यक्ति असफल हो के सफल होता है उसे ज़्यादा अनुभव होता है, क्योंकि उसी को पता है कि असफलताओं के बाद सफलता को कैसे प्राप्त करना है। जो पहली बार में सफल हो गया वो केवल सफल होना जानता है, और जो असफल होकर सफल होता है उसे ये पता चलता है कि फेलियर को कैसे आपको सक्सेस में कन्वर्ट करना है। तो आज के सेशन के सेकंड एग्जाम्पल के बारे में हमने बात कर दी। बात करते हैं थर्ड एग्जाम्पल की, और आपको मैं देता हूं एक तीस सेकंड का समय, फटाफट आंसर बताएं। टाइम आपका शुरू हो चुका है और क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन का आंसर फटाफट आपके पास आप बताएं। आपके पास 30 सेकंड का समय है। क्वेश्चन को आप उससे भी कम समय में कर सकते हैं, बट फिर भी मैंने आपको 30 सेकंड का समय दिया है। फटाफट आंसर बताएं क्या आएगा। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट, और कोशिश करें एक बार में क्वेश्चन पढ़ें और सही करें। क्वेश्चन में रिपीट कर दे रहा, पढ़ दे रहा आपके लिए। वैसे आपका समय हो चुका है समाप्त। जब तक मैं क्वेश्चन खत्म करूं तब तक पढ़ना, तब तक आपके आंसर्स आ जाने चाहिए ऑलमोस्ट सबके। तो क्वेश्चन की बात करूं आज के सेशन के तीसरे एग्जांपल की, तो वहां पर कह रहा है a grocer purchase two K G rice at the rate of fifteen rupees per K G. उसने टू के जी राइस खरीदा फिफ्टीन रुपीज पर के जी के रेट से, और फिर आगे कह रहा है कि उसने एक सेकेंड टाइप का भी राइस खरीदा है थ्री के जी, जिसका रेट थर्टीन रुपीज पर के जी है। थ्री के जी थर्टीन रुपीज पर के जी। तो आपसे कह रहा है कि बताइए वो इसको मिक्स करके किस प्राइस पर बेचे। At what price per KG should he sell the mixture to earn profit of thirty three whole one upon three percent. उसे प्रॉफिट लेना है thirty three whole one upon three percent का, तो मिक्सचर को किस प्राइस पर बेचना होगा, हमें सेलिंग प्राइस बताना है। याद रखिएगा इस क्वेश्चन में आपसे सेलिंग प्राइस पूछा गया है मिक्सचर का। तो आइए जरा बात करते हैं सेलिंग प्राइस कैसे निकालेंगे, क्या होगा करने का तरीका। तो इसको करने के दो प्रोसेस आपके पास हैं।
अब देखो पेपर में जब क्वेश्चन आता है, एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है, तो जरूरी नहीं कि आपने एक जो मेथड रट लिया है या जिससे आप करते हो उसी से करो। आप अपने दिमाग को खुला रखें, तीन चार प्रोसेस जो भी आपके दिमाग में आते हैं सब रखें, और जहां पर क्वेश्चन का डेटा रिक्वायरमेंट जैसी है वैसा ही मेथड आप यूज करें। अब इस क्वेश्चन में ALLIGATION लगाने की कोई ऐसा बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, फिर भी मैं आपको दोनों से बता दे रहा हूं। मुझे करना हो इस क्वेश्चन को कैसे करूंगा तो डायरेक्टली आप कर सकते हैं। कैसे? देखो कॉस्ट प्राइस सीधे निकल रहा है ना, thirty rupees, thirteen into three, thirty nine rupees, ये हमारे पास कॉस्ट प्राइस आ गया। और ये कॉस्ट प्राइस कितने केजी का आया? थ्री प्लस टू फाइव के जी का। फाइव के जी का कॉस्ट प्राइस आपको मिल चुका। तो क्या पर केजी कॉस्ट प्राइस नहीं निकल गया? सिक्सटी नाइन अपॉन फाइव, ये हमारे पास पर केजी प्राइस हो गया सिक्सटी नाइन अपॉन फाइव। मतलब जो हमने मिक्सचर फाइंड आउट किया, बनाया, उस मिक्सचर का पर KG price sixty nine upon five K G आ गया। हमें सेलिंग प्राइस निकालना है तो डायरेक्ट निकालते हैं। सिक्सटी नाइन अपॉन फाइव हमारे पास कॉस्ट प्राइस है, कॉस्ट प्राइस का मतलब हंड्रेड परसेंट, और हमें प्रॉफिट चाहिए thirty three whole one upon three percent का। Thirty three whole one upon three percent का मतलब वन बाई थ्री होता है। थ्री कॉस्ट प्राइस, थ्री की वैल्यू ये है, हमें फोर, वन का प्रॉफिट यानी फोर की वैल्यू निकालनी है, यानी मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं फोर अपॉन थ्री से, बस आ गया हमारे पास आंसर नाइन्टी टू अपॉन फाइव। ये हमारे पास आ गया आंसर। थ्री से कट गया, twenty three times into four, ninety two upon five. तो ये आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा, अ, five one eight point four rupees पर के जी। यानी अगर वो मिक्सचर को eighteen point four rupees पर केजी पर बेचे तब जाकर उसको क्या होगा, overall thirty three whole one upon three percent का हो जाएगा उसको प्रॉफिट। उम्मीद करता हूं आपको ये वाला प्रोसेस समझ में आया होगा। बात करूं इसको ALLIGATION से करने की, तो ALLIGATION से कैसे करेंगे चलो देख लें। 15 का ये चावल है, 13 का ये चावल है। ओवरऑल मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस हमें निकालना है, तो ALLIGATION लगाया 15 माइनस सी पी और सी पी माइनस 13। और मैंने अभी अभी आपको बताया था ये क्वांटिटी का रेशियो होता है, मतलब ये और ये क्वांटिटी का रेशियो मतलब टू रेशियो थ्री के बराबर है। तो मैं कह सकता हूँ C P minus thirteen upon fifteen minus C P is equal to two upon three. तो यहाँ से चलो कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट कर लें। इसको मैं सॉल्व करूंगा, मैं डायरेक्ट सॉल्व कर रहा हूँ, देखो कैसे। Three C P two C P और ये माइनस में है प्लस में, अपोजिट है तो जोड़ दीजिए। तो ये आ गया five C P is equal to ये थर्टी नाइन और ये थर्टी, थर्टी नाइन और थर्टी मिलके कितना हो गया सिक्सटी नाइन। मैंने जोड़ क्यों दिया, क्योंकि ये प्लस थर्टी है और ये माइनस थर्टी नाइन है। जब भी इस तरह से आप क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो अपोजिट साइन में जोड़ देना है और सेम साइन में माइनस कर देना है। तो आपके पास कॉस्ट प्राइस की वैल्यू आ गई सिक्सटी नाइन अपॉन फाइव।
हमें सेलिंग प्राइस चाहिए। अब देखो ALLIGATION में इतना करने के बाद हमें कॉस्ट प्राइस मिला, वो आप ओरली यहाँ कैलकुलेट कर सकते हैं। तो रिजिड ना बने, जरूर नहीं कि ALLIGATION का ही प्रयोग करें, जो भी प्रोसेस आपको ईजिली लगे आप उसी के थ्रू जाएं। मैं आपको दोनों से बता दे रहा। हमें पूछा है सेलिंग प्राइस किस प्राइस पर बेचा जाए, तो सेलिंग प्राइस हमारे पास कॉस्ट प्राइस 69/5 है और हमें प्रॉफिट 33 होल 1/3% का लेना है, मतलब 1/3, 3 कॉस्ट प्राइस 1 का प्रॉफिट मतलब 4 पर बेचना पड़ेगा। ये कॉस्ट प्राइस 3 की वैल्यू है तो हम निकाल लेंगे 4/3 की वैल्यू 23, 92/5, 1, ये आ गया हमारे पास आंसर 18.4 रुपीज़ पर के जी, 18.4 रुपीज़ पर के जी। तो ये एक तीसरा एग्जाम्पल हमने लिया छोटा सा, उम्मीद करता हूँ इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। तो बढ़ते हैं आज के सेशन के अगले एग्जाम्पल की तरफ। तो अगला एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पढ़ें और आंसर बताएं। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर है, यहाँ पे कह रहा है कि, अ, किसी ड्रिंक की बात कर रहा है वो, और यहाँ पर कैलोरीज की, अ, बारे में बात की गई है। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, उम्मीद करता हूँ कुछ लोग के आंसर आ चुके होंगे और बाकी लोग का भी आंसर आ ही रहा होगा। क्वेश्चन में पढ़ के अगर आपको समझा दूँ तो क्वेश्चन में कह रहा है कि 2 litre Bournvita drink contain 236 calorie and 2 litre Complan drink contain 166 calorie. 236 calorie and 166 calorie, ये 2 लीटर, ये भी 2 लीटर, मतलब दोनों की इक्वल क्वांटिटी है। 2 लीटर बॉर्नवीटा ड्रिंक में 236 कैलोरी है और 2 लीटर कॉम्प्लान ड्रिंक में एक कैलोरी हमारे पास एनर्जी है, यानी ऊर्जा है। आगे कह रहा है कि if one mixture of if one mixture of the both drinks contains 88 calories then the percentage of Bournvita drink in the mixture is. कह रहा है कि अगर इनको बना के एक वन मिक्सचर, एक मिश्रण बनाया जाए इनको मिलाकर, जिसमें 88 कैलोरीज ऊर्जा हो, 88 कैलोरी ऊर्जा वाली पर लीटर वाली, अगर एक मिक्सचर पर लीटर 88 कैलोरी ऊर्जा वाली अगर इन दोनों को मिलाकर एक मिक्सचर बनाया जाए तो उस मिक्सचर में आपको बताना है percentage of Bournvita drink in the mixture, Bournvita drink का परसेंटेज। तो आइए जरा इसको सॉल्व करते हैं। आपको पता है आपको 2 लीटर में 236 कैलोरी एनर्जी मिलती है, तो पर लीटर आपको मिलेगा 118 कैलोरी, ठीक। आपको यहाँ 2 लीटर में 166 कैलोरी एनर्जी मिलती है तो 1 लीटर मिलेगा 83 कैलोरी। और हमें ये हमने बात कर ली बॉर्नवीटा की और ये हमने बात कर ली कॉम्प्लान की। हमको इन दोनों को मिलाकर जो मिक्सचर बनाना है उसमें जो एनर्जी होनी चाहिए वो 88 कैलोरी होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा बीच में 88, क्योंकि दोनों को मिलाने से पर लीटर की बात थी, याद रखिए क्वेश्चन में पर लीटर पूछ रहा है 1, अ, लीटर का, तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्या किया हाफ, क्योंकि ये 2 लीटर की इंफॉर्मेशन थी। अब ALLIGATION अगर लगाऊं मैं तो इसको माइनस कर दिया, इनको माइनस किया तो हमारे पास ये आ गया 30, और इसको माइनस कर दिया तो हमारे पास आ गया फाइव, यानी one ratio six. Two litre में 236 कैलोरी था तो वन लीटर में 118 कैलोरी होगा। यहाँ टू लीटर में 166 कैलोरी था तो एक लीटर में 83 कैलोरी होगा। दोनों को मिलाने के बाद पर लीटर कैलोरी जो हमें चाहिए मिक्सचर की वो 88 चाहिए थी, उसको बीच में रखा क्योंकि ये इक्विवेलेंट वैल्यू है। और फिर हमने ALLIGATION लगाया तो 118 में से 88 को माइनस किया 30 आया, और 88 में से 83 को माइनस किया 5 आया, मतलब वन रेशियो सिक्स, जिसमें ये वैल्यू बॉर्नवीटा को और ये वैल्यू कॉम्प्लान को रिप्रेजेंट कर रही है। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि जो मिक्सचर बना है उसमें बॉर्नवीटा का परसेंट क्या है, बॉर्नवीटा कितने परसेंट है उस एनर्जी ड्रिंक में, ये बताना है। तो बॉर्नवीटा की वैल्यू हमारे पास वन है और ये बताना है कि इसमें टोटल मिक्सचर में, तो मिक्सचर हमारे पास हो जाएगा सेवन इंटू हंड्रेड, यानी बॉर्नवीटा का percent fourteen whole two upon seven percent होगा। ये हो जाएगा हमारे पास आंसर। तो उम्मीद करता हूं इस एग्जाम्पल में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। किसी को अगर संदेह है, कोई डाउट है तो बेझिझक बिना शर्माए हुए अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखें, या आपको कहीं एरर लगे तो भी आप लिख सकते हैं। ठीक, हम सभी ह्यूमन हैं तो हम लोग से भी कभी-कभी एरर्स हो जाती हैं, तो कभी भी एरर वगैरह हो जाए, कभी सोल्यूशन करते वक्त मुझसे या आपको कहीं सोल्यूशन में एरर आए तो आप ज़रूर लिख सकते हैं अपने विचार, अपने कमेंट, अपने एप्रिसिएशन वर्ड, अपने सजेशंस हमेशा देते रहें। मैं हमेशा रिक्वेस्ट करता रहता हूँ। और इन चीज़ों को अपने बाकी दोस्तों में भी बांटें, ज्ञान बांटने से ही फैलता है, तो उनको भी बांटें, उनको भी जहाँ तक हेल्प मिल पाए, सबको मिल पाए। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो गांव वगैरह के हैं, जो अफोर्ड नहीं कर पाते, आ नहीं पाते हमसे ऑफलाइन क्लासेस पढ़ने के लिए, या वो कहीं पर भी ऑफलाइन क्लासेस नहीं पढ़ पाते। इस समय तो आप ऑफलाइन क्लासेस कर भी नहीं सकते जो सिनेरियो हमारे पास है। तो ऐसे बच्चों की भी हेल्प करें आप, सेल्फिश ना बने, दिल खोलकर चीज़ों को बांटें, ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है, तो इस बात का ध्यान रखें। तो आज के इस एग्जाम्पल के साथ, चौथे एग्जाम्पल के साथ बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। अगले एग्जाम्पल में अब थोड़ा सा हम लोग चेंज करेंगे। दोस्तों अभी तक जिन क्वेश्चन की हमने बात की, जिस क्वेश्चन की हमने बात की, तो यहां पर जितने भी क्वेश्चंस हम लोगों ने किए, इसमें हमने मिक्सचर का फॉर्मेशन किया, दो इंडिविजुअल चीजों को आपस में मिलाया, मिलाने के बाद हमारे पास जो मिक्सचर बना उससे इंफॉर्मेशन, क्वांटिटी या रेशियो जो भी पूछा गया था वो हमने फाइंड आउट कर लिया। यानी इंडिविजुअल चीजों को मिलाने वाला हम लोग केस पढ़ रहे हैं, लेकिन इसमें भी एक केस और आता है। इसके सेकंड की बात करूं तो अभी भी आप दो इंडिविजुअल चीजों को मिलाओगे, बट मिलाई जाने वाली चीजों में से एक चीज का दाम, एक वस्तु का दाम शून्य होगा। इसमें भी दो केस बनेंगे कि mixture sold at cost price या मिक्सचर को किसी प्रॉफिट या लॉस पर बेचा जाए। तो इन क्वेश्चन को कैसे करना है, तो आइए इसके लिए लेते हैं अपना अगला एग्जाम्पल जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो एग्जाम्पल को पढ़ा जाए पहले और देखते हैं कि क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन में कह रहा है a dishonest milkman buys some milk at the rate of ten rupees per litre. एक डिसऑनेस्ट मिल्कमैन है जिसने मिल्क को टेन रुपीज पर लीटर पे खरीदा, ये प्योर मिल्क का प्राइस है।
फिर आगे क्वेश्चन में कह रहा है ten rupees per litre and mix five litre of water to this mixture और इस मिक्सचर में उसने पाँच लीटर पानी मिलाया। Then sold it at ten rupees per litre और उसने मिक्सचर को दस रुपए पर लीटर पे बेच भी दिया and get profit of gain profit of twenty percent और उसने बीस प्रतिशत का लाभ लिया। Find the quantity of milk that he bought तो उसने शुद्ध दूध की कितनी मात्रा खरीदी थी, ये हमें बताना है। अब क्वेश्चन में जरा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन में शॉपकीपर ने जो प्योर मिल्क लाया, उसका प्राइस टेन रुपीज पर लीटर है और वो इसमें वाटर मिला रहा है। वाटर का प्राइस ज़ीरो रुपीज पर लीटर हम लोग लेंगे, अगर मेंशन नहीं है तो। अगर मेंशन है तो वो प्राइस लेंगे और अगर नहीं मेंशन है तो ज़ीरो। यानी हम जिन दो चीज़ों को मिला रहे हैं उसमें से एक हमारे पास वाटर है जिसका प्राइस क्या है, ज़ीरो। और क्वांटिटी जो वाटर की दे रखा है वो फाइव लीटर आपको दे रखा है और आपसे मिल्क की क्वांटिटी पूछ रहा है। और मिक्सचर को बेचा गया, यानी सेलिंग प्राइस ऑफ जो मिक्सचर आया वो भी टेन रुपीज़ पर लीटर है और जो प्रॉफिट हुआ है वो ट्वेंटी परसेंट का हुआ है। इतनी इन्फॉर्मेशन आपको गिवन है। प्रॉफिट ट्वेंटी परसेंट, पाँच लीटर पानी मिलाया गया, टेन रुपीज़ पर लीटर का मिल्क था और बेचा भी गया टेन रुपीज़ पर लीटर पर ही, यानी कॉस्ट प्राइस पर ही बेचा गया। जितने का प्योर सब्सटेंस था उतने पर ही बेचा जा रहा है। मिलाई जाने वाली एक चीज़ क्या है, जीरो। तो आपसे पूछ रहा है कि बताइए मिल्क की क्वांटिटी क्या है। तो अगर मैं इसको ALLIGATION सॉल्व करूं तो कैसे करेंगे, आइए जरा पहले ALLIGATION से देखते हैं। बात करूं मिल्क की तो मिल्क का प्राइस टेन रुपीज है। बात करूं वाटर की तो वाटर का प्राइस हमारे पास जीरो है। और मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस आपको बीच में लिखना होता है। फिर से सुनिए, मिश्रण का क्रय मूल्य आपको बीच में रखना होता है और मुझे मिक्सचर का विक्रय मूल्य पता है दस रुपए, सेलिंग प्राइस पता है, कॉस्ट प्राइस नहीं पता है। तो पहले हम लोग कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करेंगे। तो कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस दस है और दस पर मुझे प्रॉफिट ट्वेंटी परसेंट का हुआ, मतलब वन अपॉन फाइव। तो ये फाइव के, ये हमारे पास selling price five, cost price one का प्रॉफिट, तो ये हमारे पास सिक्स की वैल्यू टेन गिवन है। तो कॉस्ट प्राइस निकालूं तो फाइव बाई सिक्स हो जाएगा, यानी twenty five upon three. Cost price हमारे पास आ गया twenty five upon three, fifty upon six, twenty five upon three. अब इस ट्वेंटी फाइव अपॉन थ्री को आप बीच में रखोगे और सॉल्व करके ALLIGATION लगाओगे इस पर। अब ALLIGATION आपको लगाना है और आपके पास फ्रैक्शनल वैल्यूज है, तो कभी-कभी अगर आपके पास इस तरह का डेटा है तो आप एक काम कर सकते हो, नीचे थ्री है तो सबको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो इन तीनों वैल्यू को, तो थर्टी, जीरो और ट्वेंटी फाइव, थोड़ा आसान हो जाएगा। और फिर आप ALLIGATION यहाँ पे भी लगा सकते हैं। मैं डायरेक्ट लगा दे रहा, आप मल्टीप्लाई करना चाहो तो कर सकते हो। तो ये हो गया थर्टी माइनस ट्वेंटी फाइव, ये आ गया फाइव अपॉन थ्री और ये आया ट्वेंटी फाइव अपॉन थ्री। तो हमारे पास जो आंसर आया वो रेशियो आया वो फाइव रेशियो वन आया। ये मिल्क और वाटर का रेशियो फाइव रेशियो वन आया। अब ये किसका रेशियो है, तो ये मिल्क और वाटर की क्वांटिटी का रेशियो है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही एग्जांपल में बताया था।
क्वेश्चन में हमारे पास वाटर की क्वांटिटी दे रखा है फाइव लीटर और मिल्क की क्वांटिटी पूछ रहा है। रेशियो में वाटर यहाँ पर है तो वन की वैल्यू फाइव लीटर आपको गिवन है तो फिर फाइव की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ट्वेंटी फाइव लीटर और यही आपका आंसर है। यानी अब वो अपने 25 लीटर प्योर मिल्क में अगर 5 लीटर वाटर मिलाएगा जो कि फ्री है, ज़ीरो रुपीज़ का है, और उसी कॉस्ट प्राइस पर बेचेगा जिस पर उसने मिल्क खरीदा था 10 10, तो उसे प्रॉफिट 20 परसेंट का होगा। तो इस एग्जाम्पल को मैंने आपको ALLIGATIGATION सॉल्व करके समझाया। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। जरूर लिखते रहें, समझ में आ रहा है बरोबर है तो बिल्कुल बरोबर लिखें। तो ये मैंने ALLIGATIGATION सॉल्व करके बता दिया है। इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को आप बिना ALLIGATIGATION से भी कर सकते हैं। कैसे, तो आइए जरा ध्यान दें। बिल्कुल आसानी से कर सकते हो। अब कुछ लोग इसको जादू ट्रिक बोलेंगे, कोई जादू ट्रिक नहीं है, बस समझिए और यूज करिए। आपको देखना है कि प्रॉफिट या लॉस कितने का है। यहां प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है 20% का, और 20% का मतलब होता है one upon five. Profit percent को आप रेशियो में चेंज कर लीजिए और याद देखिएगा कि इसमें रेशियो का जो ऊपर वाला टर्म है वो उस आर्टिकल की क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करेगा जो फ्री है, वो फ्री वाला। ये आपका फ्री वाली क्वांटिटी को डिनोट करेगा, न्यूमरेटर। मैं लिख दे रहा ताकि अगर आप नोट्स बना रहे हो तो आप भी लिख लें, ताकि आप कभी भी देखें अपने नोट्स को तो आपको समझ में आए। बाकी वीडियो तो आपके यूट्यूब पे पड़ा ही रहेगा। और नीचे वाला उसका होता है जो प्योर है, जिसका आपने पैसा दिया है, जैसे मिल्क का प्राइस। तो यहाँ पर प्योर सब्सटेंस और जो फ्री वाला था वो आपके पास ऊपर हो जाता है, और यहाँ पर प्योर था मिल्क और फ्री वाला था वाटर, यानी मिल्क वाटर अपॉन मिल्क, ये आपके पास वन बाई फाइव आया है और इस वन की वैल्यू फाइव लीटर आपको गिवन है, तो इस फाइव की वैल्यू ट्वेंटी फाइव लीटर हो जाएगा। तो आप इसको डायरेक्टली ऐसे ही सॉल्व कर सकते हो, इसमें कुछ लिखने वाला नहीं है, इससे आपको डायरेक्ट करना है। मैंने आपको समझाने के लिए ऐसे दो लाइनें यहाँ पे लिखी हुई हैं। लेकिन जो समझने वाली बात है वो दोस्तों ये है कि आपने यहाँ डायरेक्टली इसको यूज कर दिया तो ये, लेकिन ये सब जगह यूज नहीं होता, ये कंडीशनल है। और कंडीशन इसके साथ क्या है तो जरा ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। जब कभी भी दो इंडिविजुअल चीजों को मिलाया जाए, जब कभी भी दो इंडिविजुअल चीजों को मिलाया जाए, ध्यान से मेरी बात सुनिए, जिसमें से एक का प्राइस मस्ट बी जीरो, जिसमें से एक का मूल्य शून्य रुपए होना चाहिए, और मिलाने के बाद जो मिक्सचर बने, मिश्रण बने, that should be sold at its cost price of pure substance, वो शुद्ध पदार्थ के क्रय मूल्य पर ही बेचा जाए। जैसे मिल्क का प्राइस दस था तो दस पर ही बेचा जाए, तो वहां पर आप इसे यूज कर सकते हैं। अगर मिलाई गई दोनों चीजों में से एक का दाम शून्य नहीं है तो भी आप यूज नहीं कर सकते, या मिलाई गई दोनों चीजों में एक का दाम शून्य है लेकिन क्रय मूल्य पर नहीं बेचा गया तो भी आप इसका प्रयोग नहीं कर सकते। तो ये मैंने आपको ALLIGATIGATION से और रेशियो से डायरेक्ट करके समझा दिया कि इसको कैसे सॉल्व करना होता है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। तो आइए बढ़ते हैं अपने अगले एग्जाम्पल की तरफ, इसी से रिलेटेड। तो अगला एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर है, और जब तक मैं स्क्रीन को रब करूं तब तक आप बोर्ड को रब करूँ, तब तक आपके जवाब आ जाने चाहिए। इतना ईजी क्वेश्चन है तो उम्मीद करता हूँ जवाब तो आ ही जाना चाहिए। तो फटाफट अपने आंसर्स कमेंट बॉक्स में लिखें। अपने दोस्तों, मित्रों, सखा, सहेली, वो महिला मित्र जिससे आजकल आप मिल नहीं पाते, क्योंकि आजकल आप घरों बंद हैं, वो पुरुष मित्र जिससे भी आप नहीं मिल पाते, जो महिलाएँ पुरुष मित्रों से नहीं मिल पा रही हैं और जो पुरुष महिला मित्रों से नहीं मिल पा रहे हैं, उन लोगों को भी यहाँ बुलाएँ। एक ही प्लेटफॉर्म पर बातें होंगी, लेकिन बातें कौन सी होंगी? पढ़ाई की। बाकी बातें आप क्लास के बाद कर सकते हैं अपने पर्सनल नंबर्स पे। तो बात करते हैं अपने अगले एग्जाम्पल की तरफ, जो कि आज के सेशन का पांचवा एग्जाम्पल, छठा एग्जाम्पल है। तो छठे एग्जाम्पल के बारे में बात करूं तो छठे एग्जाम्पल में कह रहा है a dishonest milkman buys 40 litre of milk, milk की क्वांटिटी 40 लीटर आपको दे रखा है। At the rate of 193 rupees per litre, एक सौ तिरानवे रुपए पर लीटर में वो 40 लीटर प्योर मिल्क खरीद के लाता है। And mix some water in it, और इसमें कुछ पानी की मात्रा मिला देता है। And sold it at rupees one hundred ninety three rupees, और इसको एक सौ तिरानवे रुपये में बेच देता है पर लीटर की रेट से। And get profit of 25% और 25% का लाभ लेता है। Then find the quantity of water he mixed, तो आपको बताना है कि उसने इस मिश्रण को बनाने के लिए उस प्योर मिल्क में कितनी मात्रा पानी की मिलाई होगी, वाटर की क्वांटिटी कितनी उसने मिक्स की होगी, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो आइए जरा इस पर बात करते हैं। क्वेश्चन में सबसे समझने वाली बात देखो क्या है, 193 लीटर का प्योर मिल्क था और उसने बेचा भी 193 पर है, एक कंडीशन हमारी मैच कर गई, और उसने मिलाया पानी है तो पानी का दाम क्या होता है, जीरो, यानी यहाँ पर हम लोग रेशियो से डायरेक्टली कर सकते हैं। तो आइए डायरेक्ट करते हैं, प्रॉफिट 25% का है तो 25% की वैल्यू हो गई वन अपॉन फोर, जिसमें ये वन वाटर को रिप्रेजेंट कर रहा और ये फोर मिल्क को रिप्रेजेंट कर रहा। और इस क्वेश्चन में वाटर की क्वांटिटी पूछी गई हो और मिल्क की क्वांटिटी 40 गिवन है, तो 4 की वैल्यू 40 लीटर है तो एक की वैल्यू 10 लीटर हो जाएगी, यानी आपको 10 लीटर पानी मिलाना पड़ेगा और ये हो जाएगा आपका आंसर। अगर आपको समझ में आया, प्रोसेस अच्छा लगा, फेमिलियर है बहुत सारे लोग इस प्रोसेस से, रेगुलर क्लासेस मैंने बताया है, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें, बिल्कुल बरोबर है, समझ में आ रहा है। जिन लोग का आंसर नहीं आया है वो लोग एक बार फिर से इसको देख लें, कहीं कोई डाउट हो तो आप कमेंट में अपने डाउट्स पूछिए। बिल्कुल सिंपल है, लेकिन ये कंडीशनल है, कंडीशन क्या है वो मैंने आपको बता रखा है। तो ये तो जो हम लोगों ने एग्जाम्पल्स लिए, यहाँ पर कॉस्ट प्राइस पर ही बेचा गया था और मिलाई गई चीज में से एक का प्राइस क्या था, जीरो रुपीज। आइए बात करते हैं अगले एग्जाम्पल की, जहाँ पर मिलाई गई चीजों में से एक का दाम जीरो तो होगा बट कॉस्ट प्राइस पर नहीं बेचा जाएगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए हम लोग ALLIGATION का यूज करेंगे। तो बढ़ते हैं आज के अपने सेशन के सेवेंथ एग्जाम्पल की तरफ, जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो अगला एग्जाम्पल जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आंसर बताइए उसका।
फटाफट ट्राई करें और देखें कि इसमें क्या करना है। क्वेश्चन में अगर आपको पढ़ के समझाऊं तो क्वेश्चन में कह रहा है a dishonest milkman buys some milk at the rate of ten rupees per litre. Milk उसने खरीदा है टेन रुपीज पर लीटर में and mixes five litre of water to this mixture, और इस मिक्सचर में वो पांच लीटर पानी मिलाता है। And then sold it for twelve rupees per litre, और बारह रुपए पर लीटर में बेचकर वो थर्टी परसेंट का प्रॉफिट लेता है। He get gain of thirty percent profit. Find the quantity of milk that he bought. तो उसने दूध की कितनी मात्रा खरीदी थी ये आपको बतानी है। क्वेश्चन को अगर ध्यान से पढ़ा जाए तो दोस्तों क्वेश्चन में जो कह रहा है कि उसने जो मिल्क खरीद के लाया उसका दाम दस लीटर है, उसने फाइव लीटर वाटर मिलाया वो भी आपको गिवन है, लेकिन उसने मिक्सचर को ट्वेल्व रुपीज़ पर बेचा है, मतलब प्योर सब्सटेंस का कॉस्ट प्राइस टेन है और मिक्सचर को बेचा गया है ट्वेल्व पर, मतलब यहाँ हम डायरेक्टली सॉल्व नहीं कर सकते, यहाँ हमें क्या आपको यूज़ करना पड़ेगा, ALLIGATION. तो यहाँ पर आप ALLIGATION लगाएंगे, एक तरफ लिखता हूँ मिल्क और एक तरफ लिखता हूँ वाटर। वाटर का दाम जीरो है, मिल्क का दाम टेन रुपीज़ पर लीटर है, और इनसे जो बनने वाला मिक्सचर था उसको ट्वेल्व रुपीज़ पर लीटर बेचा गया, यानी सेलिंग प्राइस ट्वेल्व है लीटर है, जिससे प्रॉफिट आपको हुआ थर्टी परसेंट का। थर्टी परसेंट का मतलब थ्री अपॉइंट टेन। टेन की वैल्यू ट्वेल्व गिवन है, हमें कॉस्ट प्राइस चाहिए, सेलिंग प्राइस थर्टीन है, थर्टीन की वैल्यू ट्वेल्व गिवन है तो वन की value twelve upon thirteen, cost price चाहिए तो into ten, one twenty upon thirteen, ये हमारे पास कॉस्ट प्राइस आ गया। ALLIGATION मिक्सचर में पॉइंट में चेंज करने की जरूरत नहीं होती है, वो आप डायरेक्ट लिखें और लास्ट में मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। तो कॉस्ट प्राइस हमने मिक्सचर का निकाल ली, आइए रख लेते हैं एक सौ बीस बटा तेरह और लगा देते हैं ALLIGATION. ये हो गया वन थर्टी, तेरह से मल्टीप्लाई कर दिया तीनों को तो ये हो गया वन थर्टी और ये वन ट्वेंटी, तो इधर बचा टेन अपॉन थर्टीन। मैं डायरेक्ट माइनस कर रहा, आप चाहो तो मैं इधर लिख भी दे रहा, पहले थर्टीन से मल्टीप्लाई कर लूँ, एक सौ तीस, इसमें ज़ीरो और इधर एक सौ बीस, यहाँ से भी आप डायरेक्टली लिख सकते हो एक सौ टेन और एक सौ बीस यानी ट्वेल्व रेशियो वन। मैं डायरेक्ट इस तरह से कर रहा तो आपको जैसे सही लगे आप वैसे कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पे भी रेशियो आया ट्वेल्व रेशियो वन, और अगर आपने मल्टीप्लाई करके किया होगा वही आएगा, उसमें कोई अंतर नहीं आने वाला। तो हमारे पास रेशियो आ चुका है ट्वेल्व रेशियो वन, जिसमें ट्वेल्व मिल्क को रिप्रेजेंट कर रहा है, वन वाटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और क्वेश्चन में वाटर की क्वांटिटी दे रखी है फाइव लीटर। तो जब वन की वैल्यू फाइव लीटर दे रखी है तो ट्वेल्व की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी लीटर, पाँच गुना है, एक का पाँच गुना पाँच तो बारह का पाँच गुना साठ। अगर किसी को ये डाउट हो रहा है कि सर आप कैसे पता कर पा रहे हैं कि इसमें कौन सा मिल्क है कौन सा वाटर, तो पहले मैंने मिल्क लिया है तो यहाँ पहले मिल्क वाली वैल्यू आएगी, बाद में मैंने वाटर लिया है तो बाद में वाटर वाली वैल्यू आएगी। अब वो वाटर दे के मिल्क पूछ ले या मिल्क दे के वाटर पूछ ले, वो आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस एग्जाम्पल में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी।
इस एग्जाम्पल को आप इस तरह से नौ सॉल्व कर देना कि प्रॉफिट थर्टी परसेंट का है, मतलब थ्री अपॉन टेन, थ्री की वैल्यू फाइव, तो आप यहाँ से फिफ्टी अपॉन थ्री वैल्यू निकाल लो। ये क्या है? गलत है। ये गलत क्यों है? क्योंकि यहाँ पर एक मिलाई गई चीज़ों में से एक का दाम जीरो तो है, बट मिक्सचर को कॉस्ट प्राइस पर नहीं बेचा गया है, तो इसलिए आप ये वाला काम नहीं करेंगे। ठीक, तो बढ़ते हैं अपने आज के सेशन के आखिरी एग्जाम्पल की तरफ, जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आज सैटरडे है, आज मैंने पहले टाइप के ही वेरिएशन को कवर किया जहां दो इंडिविजुअल सब्सटेंस को मिलाया जाता है। इसके बाद जो वेरिएशंस आएंगे वो काफ़ी अच्छे आते हैं और ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके 90% क्वेश्चन उन्हीं वेरिएशन से बनते हैं, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन उन क्वेश्चन को करने का जो कॉन्सेप्ट है, जो प्रोसेस है, वो मेनली इधर ही आपको मिल जाएगा। पहले लेक्चर में ही जो आप चीज़ें यूज़ कर रहे हो, करने आपको ऑलमोस्ट वही सारे काम है अगले चीज़ों में भी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने दोस्तों के साथ और खुद ज़्यादा से ज़्यादा लाइव आके क्लासेस करें। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, चाहे वो जीएस की क्लासेस हो मॉर्निंग में, चाहे वो मैथ्स की क्लासेस हो एट थर्टी से इवनिंग में। एट थर्टी मैंने टाइमिंग रखा है हार्डली, और मुझे नहीं लगता कि इस टाइमिंग में किसी को कोई दिक्कत होगी। अगर दिक्कत होगी तो आप बता सकते हैं, बहुत बहुत ज़्यादा लोग को दिक्कत होगी तो हम लोग टाइमिंग चेंज करने पर विचार कर सकते हैं, बट मेरे हिसाब से ये टाइमिंग आई थिंक सबसे अच्छी टाइमिंग है। तो आइए बढ़ते हैं आज के सेशन के अपने इस लेक्चर के आखिरी एग्जाम्पल की तरफ, जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो फटाफट आप क्वेश्चन पढ़ें और जाते जाते आज के इस क्वेश्चन का आंसर भी सही देते जाएं। आज मैंने जो चीज़ें आपको बताई इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप मुझसे व्हाट्सएप पे ले सकते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आप मुझसे व्हाट्सएप पे ले सकते हैं, वो मैं आपको दे दूंगा। इस टॉपिक की जो क्वेश्चन शीट है मेरे पास, क्वेश्चंस मेरे पास हैं, वो दो तरह से हैं। एक तो आपके पास इंग्लिश की है मेरे पास, जिसमें क्वेश्चन सारे इंग्लिश में है, और एक बाइलिंगुअल है, इंग्लिश हिंदी दोनों में। तो जिसको जो चाहिए होगा वो मेरे को व्हाट्सएप करके ले सकता है। नंबर मैंने आपको दिया भी था व्हाट्सएप का, तो आप मुझसे वो कंटेंट ले सकते हैं। फिलहाल बढ़ते हैं अपने सेशन के आखिरी एग्जाम्पल की तरफ, जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जो कि आज के सेशन का आठवां एग्जाम्पल है, और ये प्रीवियस वाले कॉन्सेप्ट पर ही बेस्ड है। कुछ लोग के आंसर आ भी चुके हैं, तो आइए जरा मैच कर लें जिनके भी आंसर आए हैं सही हैं या गलत हैं। क्वेश्चन पहले मैं पढ़ के समझा दूं आपको। तो क्वेश्चन में कह रहा है A dishonest milkman buys 121 liter of pure milk at the rate of 10 rupees per liter. उसने 10 रुपए पर लीटर की दर से 121 लीटर प्योर मिल्क खरीदा and mixes some water to this milk, और उसमें कुछ पानी मिलाया इस मिल्क में, and then sold it for 11 rupees per liter, और उसके बाद इस बने मिक्सचर को उसने ग्यारह रुपये पर लीटर पे बेच दिया एंड गेन 20% प्रॉफिट, और 20% का प्रॉफिट लिया। Then find quantity of water that he mix, तो उसने कितनी पानी की क्वांटिटी ऐड की थी ये हमें फाइंड आउट करना है। तो आइए देखते हैं कैसे करना है। तो हमारे पास प्योर मिल्क का जो प्राइस दे रखा है वो टेन रुपीज़ पर लीटर है, तो मैं लिखूंगा टेन रुपीज़ पर लीटर। मैं फिर से रिपीट कर दूं, आप यहाँ पर डायरेक्ट रेशियो से नहीं कर सकते क्योंकि मिल्क टेन रुपीज़ पर लीटर का है और मिक्सचर को बेचा गया है इलेवन रुपीज़ पर लीटर पे, तो इसलिए हम डायरेक्टली वो रेशियो वाला कॉन्सेप्ट यूज़ नहीं कर सकते। तो ALLIGATION लगा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
मिल्क हो गया, वाटर का प्राइस ज़ीरो और मिलाकर हमने उसको बेचा इलेवन रुपीज़ पर लीटर पर, और बेचने के बाद जो हमें प्रॉफिट हुआ वो प्रॉफिट ट्वेंटी परसेंट का हुआ है। प्रॉफिट की वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी परसेंट। तो कॉस्ट प्राइस निकाल लेते हैं मिक्सचर का। क्यों कॉस्ट प्राइस निकाले? क्योंकि मैंने आपको बोला कि ALLIGATION में अगर आप प्राइस पे लगा रहे हैं तो बीच में मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस रखते हैं, और ये 11 मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस नहीं, सेलिंग प्राइस है। तो 20 परसेंट का मतलब वन अपॉइंट फाइव, फाइव का आर्टिकल वन का प्रॉफिट यानी सिक्स सेलिंग प्राइस होगा, और सिक्स की वैल्यू है 11, तो वन की वैल्यू इलेवन अपॉइंट सिक्स, तो कॉस्ट प्राइस यानी फाइव, फाइव की वैल्यू तो fifty five point six rupees per litre. Selling price profit दिया हो तो कॉस्ट प्राइस निकालना, ये मैंने आपको प्रॉफिट एंड लॉस वाले लेक्चर में समझा दिया है। जिन लोगों ने पिछले टॉपिक्स जो भी मैंने आपको ऑनलाइन पढ़ाया अगर आपने मिस कर दिया है तो G M R Competition Edge YouTube channel पे जाएं, सारे टॉपिक्स वहाँ पड़े हुए हैं, उसके थ्रू जाएं, उसको रिवीजन करें, पढ़ लिया है तो रिवाइज करें। जो लोगों ने क्लासेस पढ़ा है वो लोग उस लेक्चर को देखें, आपको बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट आपको मिलेंगी। आगे जब कभी मैं इस चैप्टर को फिर से पढ़ाऊंगा तो आपको इसमें भी कई सारी चीज़ें डिफरेंट मिलेंगी, क्योंकि हम लोग हमेशा कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करते रहते हैं, चीज़ों को शॉर्ट बनाने की कोशिश करते रहते हैं, तो हर बार आपको कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा। जो लोग मुझसे पहले पढ़े हैं वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आपको चेंज दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, बहुत सारे लोग को दिख भी रहा होगा। तो चलिए कॉस्ट प्राइस आ गया, रखते हैं और ALLIGATION लगाते हैं। 55.6 लगाया मैंने ALLIGATION, डायरेक्ट लगा रहा, आप 6 से मल्टीप्लाई करके भी लगा सकते हैं। तो ये आया 5.6 और ये आया 55.6, तो 6 6 कैंसिल, मेरे पास जो रेशियो आया वो 11 रेशियो 1 आया। मतलब मिल्क होगा 11 तो वाटर होगा 1, और क्वेश्चन में मिल्क की क्वांटिटी दे रखी है यानी 11 की वैल्यू 121 लीटर, तो फिर 1 की वैल्यू हो जाएगी 11 लीटर, और यही आपसे पूछा गया था वाटर की क्वांटिटी, जो कि आपका आंसर है। तो उम्मीद करता हूं कि आज मैंने जो भी इस सेशन में आपको समझाया वो आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। बिल्कुल इजी वेरिएशंस थे, पहले टाइप के क्वेश्चंस थे जब दो इंडिविजुअल सब्सटेंस को आपस में मिक्स किया जाए। चैप्टर बिल्कुल आसान है, अपने दिमाग से कोई भी स्ट्रेस है उसे हटा दीजिए इस चैप्टर को लेकर, बिल्कुल आसानी से करेंगे जैसे ये किया था इजीली, आगे क्वेश्चन भी हम लोग इसी तरह से इजीली सॉल्व करेंगे। तो आपने अपने विचार, अपने स्वेच्छा शब्द, अपने मोटिवेशनल वर्ड्स कमेंट में लिखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपको अच्छा लगे, नहीं अच्छा लगे तो डिसलाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, अपने दोस्तों के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, अपने परिवार वालों के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, एक दूसरे से कनेक्टेड रहिए, एक दूसरे को मोटिवेट करते रहिए। इस आपदा की परिस्थिति में हम ज़रूर कहीं ना कहीं डिमोरलाइज हो चुके हैं और मेंटली कहीं ना कहीं थक चुके हैं इस बाउंडेशन से। तो ये एक समय है, एक बुरा समय कह लीजिए, और ये बुरा समय तो मैं नहीं कहूँगा, ये एक ऐसा समय है जो आपके अंदर की कई सारी अच्छाइयों को निकाल सकता है और कई सारी बुराइयों को हटा भी सकता है। तो चीज़ों को यूटिलाइज करें, समय को यूटिलाइज करें और रोज़ साढ़े आठ बजे इसी प्लेटफॉर्म पर मिलते रहें मेरे साथ हर रोज़ एक नए मोटिवेशनल लाइन और एक चैप्टर के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिए, गुड नाइट, जय हिंद।